मोमिनपुरा स्थित गार्ड लाइन में कबाड़ी की कार से मिली लाश की तीन दिन बाद पहचान हो गई है। मृतक युवक कलमना में हमाली करता था। आरंभिक पोस्टमार्टम में उसकी मृत्यु सिर पर चोट लगने से होने का पता चला है। अंतिम निष्कर्ष सामने आने के बाद ही पुलिस किसी नतीजे पर पहुंच सकती है। फिलहाल पुलिस संदिग्ध लोगों से पूछताछ कर रही है।
पंद्रह अप्रैल की दोपहर गाइडलाइन में नौशाद शाह नामक गाड़ी कबाड़ी द्वारा काटने के लिए खरीदी गई कार क्रमांक एम एच इकतीस सी एम नौ सात चार चार में युवक की लाश मिली थी। तहसील पुलिस ने आकस्मिक मृत्यु का मामला दर्ज कर जांच आरंभ की। इसके बाद पुलिस मृतक की पहचान कर रही थी। सोमवार को परिजनों के मिलने के बाद लाश की पहचान हुई। मृतक कार्तिक हेमराज सेलोकर नवीन सिग्नल माता मंदिर के पास कलमना है। कार्तिक कलमना बाजार में हमाली करता है। पीलिया से ग्रस्त होने पर परिजनों ने उसे ग्यारह अप्रैल को मेयो अस्पताल में भर्ती कराया। बारह अप्रैल को कार्तिक मेयो अस्पताल से भाग खड़ा हुआ। कार्तिक सांस का मंगलसूत्र छीनने लगा। उसके हाथ में महज तीन मणि आए, जिन्हें लेकर वो फरार हो गया। बारह अप्रैल के बाद से कार्तिक का पता नहीं था। सूत्रों के अनुसार कार्तिक के सिर पर चोट का निशान होने का पता चला। शव के पास ही उसके कपड़े पड़े थे। उसके पास के तीन मनी भी पुलिस को मिले हैं। सिर पर चोट साजिश अथवा हादसे से लगी है। इसकी पुष्टि होने के बाद ही किसी ठोस नतीजे पर पहुंचा जा सकता है। गोल्ड लाइन परिसर अपराधी और नशाखोरों की पसंदीदा जगह है। ऐसे में कार्तिक के किसी वारदात का शिकार होने की आशंका से भी इनकार नहीं किया जा सकता।